I have no computer science background, I have no maths background, can I crack my MCA entrance examination? ये एक कॉमन क्वेश्चन मैक्सिमम जनता का है। I want ये वीडियो के बाद सारे डाउट जो क्वेश्चन है वो क्लियर हो जाएंगे आपके, ठीक है। सो वन बाय वन दोनों पॉइंटर्स को अपन डिस्कस करेंगे। अगर इसके अलावा आपके और भी कुछ डाउट क्वेश्चन है आपके एंट्रेंस को लेके, कॉलेज को लेके या एनीथिंग अदर, राइट, या तो फिर कुछ और भी, तो please write in the comment section, I will be happy to reply you. And अगर आपको लग रहा है कुछ इस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए या आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हो तो वो भी लिखो, ठीक है ना, तो अपन उस पर भी बात करेंगे। अगर आप Manoeuvre के ऑलरेडी स्टूडेंट हो, लाइव क्लास या तो फिर क्लासरूम, तो भी ऑलरेडी मैं आपको क्लास में बोलता हूँ सेम चीज़ कैसे जाना है, लाइव में भी सेम चीज़ बोलता हूँ। अगर आप यूट्यूब कम्युनिटी के पार्ट हो, मतलब यूट्यूब फैमिली का पार्ट हो, तो भी मैंने काफ़ी वीडियो ऑलरेडी पोस्ट किया हुआ है, ठीक है। और अगर आपने जस्ट ज्वाइन किया हुआ है चैनल को, तो भाई चैनल को पहले तो सब्सक्राइब कर लो, और जस्ट ज्वाइन किया हुआ तो आगे बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं, सो कुछ भी मिस नहीं होना चाहिए। ये वीडियो शेयर करो आपके सारे फ्रेंड लोग को, जितने लोग को ये दो क्वेश्चन का डाउट है। मैं चाहता हूँ ये वीडियो के बाद वो डाउट भी क्लियर हो जाए, ठीक है। Let's get started. सबसे पहले आते हैं भाई, मेरा computer science background नहीं है, ना तो मैंने B S C I T की है, ना तो मैंने बैचलर इन computer science किया हुआ है। मैं नॉर्मल बी कॉम ग्रेजुएट हूँ, लेट्स से आप बी एस सी ग्रेजुएट हो या कुछ और भी अगर आपने किया हुआ है जिसमें I T subject basically नहीं था, ठीक है ना, I T subject नहीं था। तो जो कंप्यूटर कॉन्सेप्ट का जो सेक्शन आता है आपके एमसीए के एंट्रेंस में, चाहे आप nimcet लिख रहे हो, चाहे आप महाराष्ट्र का MCACET लिख रहे हो या दूसरे कोई एंट्रेंस लिख रहे हो, तो कंप्यूटर सेक्शन एक अलग से होता है। तो भाई वो निकलेगा क्या नहीं, वो क्रैक होगा कि नहीं, वो एक क्वेश्चन मार्क है। हर एग्जाम के अंदर आपका जो लेवल ऑफ क्वेश्चन है, जो कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, वन लाइनर क्वेश्चन है, थियरी बेस्ड क्वेश्चन है, वो अराउंड सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट के आसपास होते हैं। किसी किसी एग्जाम में एटी परसेंट के आसपास होते हैं। जैसे महाराष्ट्र सीईटी अगर आप लिख रहे हो तो सेवेंटी एटी परसेंट आपका मतलब थियरी बेस्ड क्वेश्चन, जो आपके लेक्चर्स वगैरह से आप पढ़ोगे समझोगे, बेसिक होते हैं, ईजी होते हैं, कर लोगे। कुछ क्वेश्चन होते हैं जो बुलियन वाले होते हैं, कोडिंग वाले टाइप होते हैं, सी लैंग्वेज वाले होते हैं, तो उधर थोड़ी सी एफर्ट माननी पड़ती है, ठीक है ना। मतलब उसके दो तीन क्वेश्चन आपको मिलेंगे जो थोड़ा सा टफ साइड होंगे। तो in addition to this NIMCET लिख रहे हो तो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट अगेन डुएबल होगा, ट्वेंटी थर्टी परसेंट जहाँ पे आपको थोड़ा लैंग्वेज बैरियर या तो कोडिंग वाला पार्ट देखना पड़ेगा, जो कि ऑब्वियसली मॉडरेट लेवल का होता है, बहुत टफ नहीं होता, बहुत ईजी नहीं होता। लाइकवाइज सी यू टी पी जी लिख रहे हो तो उसमें भी सेम पार्ट है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आपने ओवरऑल सिलेबस गो थ्रू किया हुआ है, नंबर वन। नंबर टू, आपने सारे सिलेबस का प्रिपरेशन अच्छे से किया हुआ है, लेक्चर्स Manoeuvre के अगर आपने अटेंड किए हुए हैं, आपने क्वेश्चन आवर सही से किया हुआ है, टेस्ट लिखे हुए हैं, तो काफ़ी हद तक पढ़ाई हो जाती है। ऐसा नहीं है कि आपको कोरली एकदम टेक बैकग्राउंड होगा तभी आप MCA का एंट्रेंस निकाल पाओगे, ऐसा नहीं है भाई। बहुत लोग का ऐसा होता है कि ग्रेजुएशन के बाद स्ट्राइक होता है कि यार मैंने जो ग्रेजुएशन जिसमें किया सही नहीं है, अब मुझे MCA करना है, मुझे जो मेरा मास्टर्स है वो कंप्यूटर एप्लीकेशन में करना है, MCA करना है मुझे। तो बहुत लोग ऐसे हैं जो करियर स्विच करते हैं, तो उसका मतलब ये नहीं है कि उनका कंप्यूटर सेक्शन नहीं निकल पाएगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। So those who are with this mindset don't need to worry, ठीक है। आपके अच्छे से लेक्चर्स वगैरह अटेंड करो, सारे क्वेश्चन आंसर सॉल्व करो, टेस्ट लिखो और आपके जो रिकॉर्डेड वीडियोस है वो सारे कवर करो, हो जाएगा। अच्छा हाँ, प्रिपरेशन से याद आया, अगर आप मुंबई बेस्ड हो तो आप सेंटर विजिट कर सकते हो for the batches. Already we have launch batches at our all the centres. Central line में हो तो Thane Dadar you can visit, western line harbour line कहीं पे भी हो तो आप Dadar, Borivali, Andheri, Vasai you can visit. Palghar side हो तो आप Vasai centre and Borivali centre you can always visit, ठीक है। और आप मुंबई बेस्ड नहीं हो तो ऑनलाइन लाइव क्लासेस के लिए पैन इंडिया के लिए you can contact our online team, they will guide you with regards to the preparation. अब बात करते हैं सेकंड प्रॉब्लम पे, मैथ्स को लेकर। मेरा मैथ्स वीक है, क्वांट वीक है, या तो बैकग्राउंड ही नहीं है, तो how I will be able to crack it, ठीक है। क्रैक तो भाई हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप क्रैक नहीं कर सकते हो या कुछ अचीव नहीं कर सकते हो, सब यहाँ पे है, है ना। तो सबसे पहले एग्जाम आपको समझना पड़ेगा कौन कौन से एग्जाम्स आप लिख रहे हो, राइट। अगर आप महाराष्ट्र का MBA CET लिख रहे हो तो 40-50% जो क्वेश्चन होंगे वो आपके क्वांट वाले होंगे, एप्टीट्यूड वाले होंगे, अरिथमेटिक के मेजरली, ठीक है ना। और जो एडवांस मैथ्स वाले होंगे वो 40-50% डेटा होगा, ठीक है। मतलब कहने का मतलब ये है कि आप पहले एप्टीट्यूड वाले मैथ्स कवर करो, जहाँ पे आप स्कोर को थोड़ा सा बेटर लेवल पे लेके आ जाओ, और फिर एडवांस में भी कौन कौन से टॉपिक पे आप वर्कआउट करके अपने आप को बेहतर बना सकते हो। मैं ये बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि पूरे मैथ्स के एरिया में आप अच्छा करोगे। यार अगर आपने सेवेंटी परसेंट एटी परसेंट अच्छा किया बहुत हो गया ना, दस बीस परसेंट ऊपर नीचे होता है, डजेंट मैटर। बाकी के एरिया में आपको फोड़ना पड़ेगा। बाकी का एरिया मतलब क्या, लॉजिक और इंग्लिश, वहाँ पे हम कॉम्प्रोमाइज़ तो नहीं कर सकते, ठीक है। अगर आपको ये समझना पड़ेगा कि अगर मेरा फोर सेक्शन में से कोई एक सेक्शन वीक है तो बाकी दो, दो सेक्शन तो बहुत फाड़ू होने चाहिए, एक सेक्शन ओके एवरेज है और एक सेक्शन मेरा वीक है, ठीक है, आई विल मैनेज. बट आपको हर सेक्शन में अपने आप को बताना पड़ेगा कि हाँ यहाँ पे मैं इतने इतने मार्क्स सिक्योर कर सकता हूँ, क्योंकि ओवरऑल जो स्कोर है वो अच्छा बनना जरूरी है। और कोई एक पर्टिकुलर सेक्शन वीक है तो उसके वजह से पूरा पेपर खराब होगा, ऐसा नहीं है। मैं इसको लेके अलग से चाहिए तो ये वीडियो बनाऊंगा, तो वो आप देख लेना, इसलिए बोला चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। तो महाराष्ट्र MCACET बहुत क्लियर है भाई, 40-50% डेटा जो आपने नाइन टेंथ में पढ़ा हुआ है स्कूल में, एट्थ नाइन टेंथ में पढ़ा वो आने वाला है।
और बाकी का जो है वो इलेवन ट्वेल्थ वाला टाइप है जो थोड़ा साइंस ओरिएंटेड क्वेश्चन, जैसे कि आपका डिफरेंशियल हो गया, जैसे कि आपका डिफ्रेंशिएशन हो गया, ठीक है, उसके बाद आपका फंक्शन हो गया, सेट हो गया, स्टैटिस्टिक्स हो गया, तो ये सारे एरिया आपको करने की ज़रूरत है। तो उसके लेक्चर्स आपके होंगे, don't need to worry about it. NIMCET के अंदर मेजर क्वेश्चन एडवांस मैथ्स के होंगे, तो वहाँ पे, हाँ, वहाँ पे आपको एडवांस मैथ्स पे ज़्यादा फोड़ना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना। एंड या सी यू टी पी जी लिख रहे हो तो अगेन कुछ क्वेश्चन आपके एप्टीट्यूड वाले होते हैं और थोड़े से क्वेश्चन ज़्यादा आप बोल सकते हो थोड़े एडवांस मैथ्स वाले भी होते हैं, ठीक है। सो जो मैथ्स का सेक्शन है वो एग्जाम वाइज वेरी कर रहा है guys, you need to understand this. अगर आप सीटी लिख रहे हो तो आपको समझना पड़ेगा कि आपको कौन कौन से एरिया में फोकस करना है। मेरा एक अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा, अ, मुझे बच्चे ने कमेंट भी किया था एक कि सर पूरा सिलेबस को आप तीनों एग्जाम वाइज कैटेगराइज कर दो, तो मैं वो करके आई ट्राई कि ये वीक में अगर बन सकता है तो मैं बना दूंगा, या तो नेक्स्ट वीक तक वो वीडियो आ जाएगा, उसको देख लेना और आपको क्लैरिटी आ जाएगी with respect to the examination syllabus and the preparation. But हाँ, मेरा मानना ये है कि अगर आप प्रैक्टिस करने के लिए रेडी हो, है ना, और कंसेप्ट सीखने के लिए रेडी हो, शॉर्टकट्स वगैरह बेसिक कैलकुलेशन आपको पता है, तो आप मैथ्स में अच्छा करोगे। सो, अगर क्वांट का सेक्शन, मैथ्स का सेक्शन अच्छा करना है तो only thumb rule is practice. जितना पेन घसोगे उतना आप बेहतर होगे, ऑलवेज आई से दिस, ठीक है ना। सो, अगर आप इस कैटेगरी में हो, मेरा आईटी बैकग्राउंड नहीं है, दूसरा मेरा मैथ्स का बैकग्राउंड नहीं है, can I crack my MCA entrance? My answer is yes, definitely you can crack it, provided you should know what types of the question you should prepare with respect to the examination. Every exam is different ball game. Negative marking है NIMCET में, CUET PG में, MCACET महाराष्ट्र वाले में नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो सारे एस्पेक्ट आपको समझ के चलने पड़ेंगे, ठीक है। So that's all guys in this video. I hope जो आपका डाउट क्वेश्चन था वो मैंने क्लियर कर दिया है, ठीक है। Apart from the computer science and the math section, आपका लॉजिक और आपका जो इंग्लिश का सेक्शन है इस पर भी मेहनत करना चालू करो। इंग्लिश के सेक्शन में मैक्सिमम जनता का स्कोर नहीं आता because we are reluctant to read, हम रीड ही नहीं करते, हम वोकैब पे काम नहीं करते, ग्रामर पे काम नहीं करते। मैंने ऑलरेडी इस पे बात की हुई है, तो वापस बोल रहा हूँ, अगर ये दोनों एरिया पे आपने अच्छा कर लिया लॉजिक और इंग्लिश में, तो कंप्यूटर भी कर लेंगे यार। हाँ, मैथ्स में मैक्सिमम जनता को प्रॉब्लम होती है, आई कैन अंडरस्टैंड, बट हमारे पास टाइम है, हम अभी मेहनत करेंगे तो कर लेंगे, ठीक है। ये share this video to all your friends so that everyone should be benefit from this video. All the best, thank you.